अर्थ, उच्चारण या व्याकरण के अनुसार एक जैसे लगने वाले दो शब्दों में अंतर। अपनी हिंदी सुधारें। अस्मिता और स्मिता। अस्मिता के आरंभ में अ को नकारात्मकता का अर्थवाहक मानकर उसे स्मिता का विरुद्धार्थी बताना या तो अज्ञान की बात होगी या मजाक की। दरअसल इन दोनों में शक्लगत तुल्यता के अलावा कोई संबंध नहीं है। अस्मिता के मूल अर्थ तक पहुंचने के लिए पहले इसके भीतर के अस्मि का अर्थ अहम मैं हूं पकड़िए और फिर अस्मि के भीतर के अस का अर्थ होना पकड़िए। धातु और प्रत्यय जुड़ जुड़ाकर अस्मिता के अर्थ इस प्रकार निकालते हैं। अहम भाव, अहंता, अहंकार, अभिमान, घमंड, अस्तित्व, विद्यमानता। वेदांत में इसे हृदय ग्रंथि कहा गया है और सांख्य में मोह। योग शास्त्र में इसे पांच क्लेशों में से एक बताया गया है। आज के साहित्यकार अस्मिता के अर्थों का दायरा बढ़ाते जा रहे हैं, जिसमें उपर्युक्त के साथ साथ पहचान, ईमान, शान, निजत्व, महत्व, निष्ठा, प्रतिष्ठा, इज्जत, गहरापन आदि सब कुछ आ जाता है। मेरे एक मित्र ने इस शब्द के अर्थों की अच्छी नब्ज पकड़ी है। उनके अनुसार जब किसी साहित्यकार को खर्च करने के लिए कोई बढ़िया शब्द नहीं मिल पाता है तो वो बतौर फैशन इस शब्द को इस्तेमाल कर डालता है। आखिर अस्मिता की बात है। स्मिता, स्मृति और स्मित तीनों में मुस्कुराना अर्थ की वाचक स्मी धातु है। यहाँ तुलना करने के लिए अंग्रेजी के मुस्कुराना अर्थवाची शब्द स्माइल के आरंभिक तीन वर्णों एस, एम और आई को याद करने की इच्छा हो रही है। लोग बेटी का नाम स्मृति और स्मिता रखते हैं, बेटे का नाम स्मित रखा जाता है, जो विशेषण के रूप में मुस्कान युक्त, मुस्कुराता हुआ, खिला हुआ, विकसित है और संज्ञा के रूप में मंदहास, धीमी हंसी, मुस्कान है। स्मित में विशेषता लाने के लिए आप इसके पहले वी जोड़कर इसे विस्मित कर देते हैं। आलेख भाषाविद डाॅ.रमेश चंद्र महरोत्रा, वाचक स्वर संज्ञा टंडन। Arpaa radio dot com की प्रस्तुति।